हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने मध्यप्रदेश तथा छत्तीसगढ़ सहित देश के ग्यारह राज्यों में सूखे की संभावना। केंद्र सरकार ने इन ग्यारह राज्यों में एडवाइजरी जारी कर दी है। जानते हैं पूरी खबर और हम देखेंगे कि मध्यप्रदेश तथा छत्तीसगढ़ में बारिश कब से होगी, इसके बारे में भी थोड़ा जानकारी लेंगे, क्योंकि दिन प्रतिदिन मानसून वैज्ञानिकों के अनुसार बारिश का अपडेट चेंज होते जाता है। अर्थात मानसून वैज्ञानिकों का मानसून पर जो आकलन है वह धीरे धीरे कम होता जा रहा है। तो देख लेते हैं आज के वीडियो में मानसून कब से आएगा। चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। सामान्य से तैंतीस फीसदी कम हुई है बारिश। मोदी सरकार ने ग्यारह राज्यों के छह सौ अड़तालीस जिलों में सूखे से निपटने के लिए बनाया ये प्लान। यूपी, हरियाणा, बिहार, दिल्ली में सबसे कम बारिश, खेती पर संकट, सूखे की संभावना से चिंतित किसान। ग्यारह राज्यों को केंद्रीय जल आयोग की एडवाइजरी जारी। तेईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को यह खबर आई है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, सूखा है, जहाँ पर फसल लगी है वहाँ पर ज़मीन फटने लगी है और अब यदि पानी नहीं बरसता है तो सब सूख जाएगा। निपटने के लिए बनाया ये प्लान। यूपी, हरियाणा, बिहार, दिल्ली में सबसे कम बारिश, खेती पर संकट, सूखे की संभावना से चिंतित किसान। राज्यों को केंद्रीय जल आयोग की एडवाइजरी जारी हुई है और उस एडवाइजरी में क्या कहा गया है देखते हैं। और कृषि मंत्री जो प्रदेश से बिलोंग करते हैं उन्होंने इस पर क्या कहा है वो भी देखेंगे। इस साल देश में सामान्य से तैंतीस फीसदी तक कम बारिश हुई है, इस वजह से सूखे जैसे हालात पैदा हो सकते हैं। सांसद खेती किसानी को लेकर चिंतित हैं, इसलिए वे सूखे के दुष्प्रभाव से निपटने को लेकर सरकार से संसद में सवाल कर रहे हैं। अभी संसद सत्र चल रहा है। दूसरी ओर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का कहना है, यदि अनियमित बारिश के कारण कोई संकट वाली स्थिति पैदा होती है तो उससे निपटने के लिए सरकार तैयार है। अर्थात केंद्र सरकार तैयार है। केंद्र सरकार के पास इतना खाद्यान्न है कि वह राज्यों को खिला सकती है। हैदराबाद के केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान ने देश के छह सौ अड़तालीस जिलों के लिए फसल आकस्मिक योजना तैयार की है। प्रभावित जिलों में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत दलहन, बाजरा और तिलहन के बीज बांटने का प्लान है। ये फसलें कम पानी में भी तैयार हो जाती हैं। हालांकि कृषि मंत्री ने संसद में एक सवाल के लिखित जवाब में यह भी कहा कि अभी सूखे जैसे हालात नहीं है। बिल्कुल सही बात है, अभी सूखे जैसे हालात नहीं है, लेकिन राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार को यह सब देखना पड़ेगा कि बारिश जुलाई के मौसम में इतनी कम हो रही है, हो सकता है आगे आने वाले समय में बारिश ना हो और देश में या देश के कुछ राज्यों में सूखा पड़ सकता है।
इन ग्यारह राज्यों में सूखा पड़ने की एडवाइजरी जारी की गई है। राज्य हैं सामान्य बारिश, वास्तविक बारिश और कितनी कम। दिल्ली में सामान्य 62.1 और वास्तविक अभी 6.6 मिलीमीटर बारिश हुई है और कम कितनी हुई है? माइनस एट्टी नाइन परसेंट। वहीं पर यूपी में आप देख सकते हो, बिहार, हरियाणा, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश में सामान्य 120.9 मिलीमीटर और वास्तविक जो है 70.4 मिलीमीटर बारिश हुई है मध्य प्रदेश में। अभी 42 परसेंट बारिश और होना है मिलीमीटर में। वहीं पर पंजाब की बात करें तो पंजाब में पचास दशमलव चार सामान्य है, वास्तविक हुई है 25 मिलीमीटर और अभी यह और होना बाकी है। चंडीगढ़ में भी वही हाल है, झारखंड में भी वही हाल है। छत्तीसगढ़ में सामान्य बारिश एक सौ तिरानवे दशमलव पाँच मिलीमीटर होनी चाहिए, लेकिन अभी हुई है एक सौ उनतीस दशमलव चार, अभी तैंतीस मिलीमीटर बारिश होने की बाकी है। वहीं पर महाराष्ट्र, इस प्रकार से ग्यारह राज्य हैं, ग्यारह राज्यों में सामान्य से बारिश कम हुई है और शुरुआत में ही बारिश कम हुई है। अभी किसानों ने केवल बोनी की है, अभी बोनी के बाद रोपाई, रोपाई के बाद फसल पकने को अभी लगभग ढाई से तीन महीना लगता है और उस दौरान पानी नहीं आएगा तो सूखा पड़ना स्वाभाविक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, आपका राज्य तो इसमें शामिल नहीं है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, मणिपुर, चंडीगढ़, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, गुजरात, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में स्थिति ज़्यादा खराब है। दिल्ली में सामान्य से 89 फीसदी कम बारिश हुई है। राष्ट्रीय राजधानी कम बारिश के मामले में देश में सबसे ऊपर है, मतलब सबसे ज़्यादा कम बारिश दिल्ली में हुई है। इनसे, इनमें से ज़्यादा राज्य कृषि पर आधारित हैं, जहाँ के किसान कम बारिश से परेशान हैं। जहाँ पे धान की रोपाई होती है वहाँ पर तो और ज़्यादा दिक्कत है। और सोयाबीन, आजकल सबसे कम पानी सोयाबीन में लगता है, लेकिन सोयाबीन की भी फसल मर रही है। तो इस प्रकार से किसान चिंतित है। अब आगे क्या होगा, अगर इसी प्रकार से बारिश नहीं आएगी तो किसान सरकारों पे निर्भर हो जाएंगे और अभी हम केंद्र की मोदी सरकार पर निर्भर रहेंगे, क्योंकि किसानों के जरिए ही केंद्र में पुनः मोदी सरकार आई है। जल शक्ति राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया ने बताया कि जलाशय भंडारण स्थिति के आधार पर केंद्रीय जल आयोग ने मई से जुलाई 2019 के दौरान 11 राज्यों सरकारों आंध्र प्रदेश, गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को उनके राज्य में उपलब्ध पानी के विवेकपूर्ण इस्तेमाल की एडवाइजरी जारी की है। बहुत सही बात है, पानी हिसाब से खर्च करें, घरों में भी चाहे खेतों में भी।
बूंद बूंद पानी अभी कीमती है, इसलिए आप सभी से सरकार ने अपील की है और मैं भी वीडियो के माध्यम से अपील करता हूँ कि पानी बहुत कीमती है। अभी आपको समझ में आ रहा है कि पानी कितना कीमती होता है। ऐसा ना हो कि बाद में पीने के लिए भी इस प्रकार से दिक्कत हो सके। केरल में इस साल मानसून देर से आया। सामान्य तौर पर एक जून को आता है, लेकिन आठ जून को शुरू हुआ। अरब सागर में वायु नामक चक्रवात तूफान के कारण मानसून के आगे बढ़ने में देरी हुई। अब धीरे धीरे देरी ही होती जा रही है। सांसदों को सूखे की चिंता है। बीजेपी सांसद अजय मिश्रा ने कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री से पूछा कि क्या सरकार ने सूखे की बड़ी आशंका और बाजार पर इसके प्रभाव की संभावना और खतरे से निपटने के लिए कोई योजना बनाई है। जबकि तृणमूल कांग्रेस के सांसद प्रसून बनर्जी ने सवाल किया कि क्या देश के एक बड़े हिस्से में इस साल सूखा पड़ने का पूर्वानुमान है और यदि हाँ तो सरकार कृषि संकट से निपटने के लिए क्या योजना बना रही है। गुजरात से बीजेपी सांसद इस प्रकार से सांसदों ने पूछा कि सूखा पड़ने के आसार हैं तो केंद्र सरकार क्या योजना बना रही है इस संबंध में। तो कृषि मंत्री ने जवाब दिया कि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक जून से सितंबर तक पूरे देश में सामान्य बारिश होने की संभावना है। खरीफ की जो फसलें हैं, अर्थात खरीफ 2019 मौसम के दौरान अभी किसी भी राज्य सरकार ने सूखे के लिए आर्थिक मदद की कोई भी एप्लीकेशन या ज्ञापन केंद्र सरकार को नहीं दिया है। अर्थात जहाँ पर भी अभी जो ग्यारह राज्य हैं वहाँ पर सूखे जैसे हालात बनने की कगार पर हैं, लेकिन राज्य सरकारों राज्य सरकारों ने केंद्र सरकार को अभी इस प्रकार से कोई भी ज्ञापन नहीं दिया है कि हमें आर्थिक मदद चाहिए। बहुत अच्छी बात है, नहीं दिया है। यदि राज्य सरकारें सक्षम है अपने प्रदेश की जनता को पालने के लिए तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन बारिश गिर जाए तो और बेहतर हो सकता है। हालाँकि मानसून में देरी हुई, खरीफ फसलों की बुआई शुरू हो चुकी है और इस स्तर पर उत्पादन गिरेगा। ऐसा अनुमान नहीं है कि मानसून पूर्व कम बारिश से सूखे की स्थिति उत्पन्न होगी। फिर भी सरकार स्थिति की पूरी निगरानी कर रही है और किसी भी परिस्थिति से निपटने के लिए सरकार पूरी तरह तैयार है। बहुत अच्छी बात है। केंद्रीय कृषि मंत्री जो मध्यप्रदेश से बिलोंग करते हैं, उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार पूरी तरह से सूखे से निपटने के लिए तैयार है। अब देखेंगे हम मध्यप्रदेश में कब से बारिश होगी। हम तो डेली अपडेट दे रहे हैं, लेकिन हर दिन अपडेट चेंज हो रहे हैं। मध्यप्रदेश में मानसून की अच्छी वापसी हो सकती है। स्काईमेट के मौसम विशेषज्ञों का अनुमान है कि अगले दो दिनों तक मध्यप्रदेश पर मानसून कमजोर रहेगा। इसके बाद मानसून की अक्षीय रेखा उत्तरी मध्यप्रदेश के पास आएगी, जिससे 24 जुलाई से यहां एक बार फिर मानसूनी वर्षा देखने को मिल सकती है। इस दौरान राज्य के उत्तरी और मध्य जिलों में मध्यम से भारी बारिश होने की संभावना है। राज्य के भिंड, मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, ग्वालियर, गुना, टीकमगढ़ और सागर जिलों में 24 और 25 जुलाई को मध्यम से भारी बारिश देखने को मिल सकती है। इसके बाद 27 जुलाई तक राज्य के लगभग सभी इलाकों में गरज के साथ हल्की से मध्यम बारिश होने के आसार हैं। मतलब मौसम वैज्ञानिक कह रहे हैं कि 24 जुलाई से बारिश लगातार होगी और यह आगे भी होना चाहिए, तो प्रदेशवासियों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। अब हम छत्तीसगढ़ का देखेंगे। छत्तीसगढ़ प्रदेश में बारिश को लेकर मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि आने वाले पाँच से छः दिनों में बारिश नहीं होगी। 28, 29, 30 तक एक सिस्टम सक्रिय होता दिखाई दे रहा है, इससे बारिश हो सकती है। तो इस प्रकार से मौसम विभाग के अनुसार मध्यप्रदेश, छत्तीसगढ़ की बारिश के बारे में हमने अपडेट लिया है और ग्यारह राज्यों में सूखे के आसार को लेकर केंद्र सरकार का जो प्लान है उसके बारे में जाना है। सूखा न पड़े बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम कुछ नहीं कह सकते। इस प्रकार के माहौल के हिसाब से, मानसून अपडेट के हिसाब से आगामी कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम पानी का सदुपयोग करें। तो इस प्रकार से अपडेट था। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।